खाने और चाय का सुवाद बढ़ानें के लावा अद्रक का इस्तेमाल वेकलपिक चिकिस्ता के विभेन रूपों में किया जाता है ये डाइजेशन को दुरूस रखने और कोल्ड फ्लू से लड़ने में काफिज जादा मदद करता है अद्रक की अनूठी सुगंध और सुवाद इसके प्राकर्टिक तेलों से आता है जिनमें से सबसे जरूरी जिंजरोल है जिंजरोल अद्रक में मुख्य बायक्टिव यॉगिक है ये अद्रक क्यों शद्य गुणों के लिए जिम्मेदार है जिंजरोल में शक्ति शाली एंटी इंफ्लेमेटर और एंटी ऑक्सिडेंट गुण होते हैं ये ऑक्सिडेटिव तनाव को कम करने में काफिज जादा मदद करता है जो कि शरीर में जादा फ्री रैडिकल्स के चलते होते हैं आइस के फायदे और इस्तिमाल के बारे में आपको बताते हैं अदरक अइस्तिमाल करके कई रोगों का समधान किया जा सकता है अदरक में मौझूद एंजाइम खाने को सही तरीके से पचने में मदद करते हैं और शरीर के मेटा बॉल्सिं को दुरूस्त बनाते हैं blood circulation को बढ़ाने वाले गुण होते हैं जिसकी मदब से ये तवचा के स्वास्त में सुधार करता है antioxidant तवचा को UV केड़नों से बचाते हैं और collagen के तूटने को दीमा करते हैं जिससे तवचा जवाँ दिखती है antiseptic good मुहासी को कम करते हैं और अद्रक में मौजूद anti-inflammatory गुणों के कारण आप मुहासी के चलते होने वाले दाग धबों को कम कर सकते हैं हाट रोगों से बचाओ अपने अन्यगुणों के लावा अद्रक बलड को पतला करने का गाम भी करता है जो हाट समंद्य समस्याओं को रोखने में काफी जादा फायदेमद है बलड को पतला करने वाली दवाई blood clot की जो खिम को कम करती हैं जिससे हाट अट अटेक या इस तो का खत्रा कम होता है सद्रस्टर dhioént अबर को सोच रहे हैं कि स्वास्तल आपको बिचान इसे अपनी डायट का सेवन करने का सबसे ऑच्छा तरीका चाहा पानी को कुछ देर केलिए उबाले चाय को देरे धिरे पिए आप चाह को टेस्टी बनाने के लिए शहद या नीबू जैसी चीज़ें भी मिला सकते हैं अपने भूजन में अद्रक का इस्तेमाल करें इसके फायदे पाने और सुआद जोड़ने के लिए खाने में अद्रक को शामिल करें अद्रक का रस थोड़ी सी मात्रा में अद्रक का रस पीना अद्रक का से आपको अगर हेल्थ से जूड़ी कोई समस्या है तो हमने आपको अधरक इस्तेमाल के बारे में बताया आप अधरका इस तरीकी से इस्तेमाल करके अपने समस्याओं का निजात पास सकते हैं